अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ गजरेले की। उसके लिए पहले हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ पे मैं यहाँ पे एक प्याली चावल यूज़ कर रही हूँ। इसे अच्छे से मैंने मसल के भिगो दिया था आधे घंटे पहले। एक पाव गाजर, इसे मैंने क्रश कर लिया है। एक प्याली गिरी, चार अदद इलायची, आधी प्याली बादाम। आपको और ड्राई फ्रूट पसंद हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। दो किलो हम इसमें दूध यूज़ करेंगे। दो कप हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा इसमें यूज़ कर सकते हैं। पतीले में मैंने दूध ऐड कर दिया है। इसके नीचे फ्लेम मैं हाई रखूँगी। बॉयल होने के बाद इसके अंदर मैं क्रश की हुई गाजर और चावल ऐड कर दूँगी। दूध बॉयल होना शुरू हो गया है। अब मैं इसके अंदर चावल ऐड कर दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें क्रश की हुई गाजर ऐड कर देंगे। चम्मच इसका लगातार मैं हिलाती रहूँगी। दस मिनट लगातार मैं इसका चम्मच हिलाती रही थी मीडियम फ्लेम पे। अब मैं इसके अंदर इलायची ऐड कर दूँगी। आप इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं और साथ ही हम इसके अंदर गिरी ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसे घोट लूँगी ताकि जो हमने इसके अंदर चावल ऐड किए हैं वो अच्छे से अच्छे से बारीक हो जाएं चावल। चावलों को अच्छे से मैंने घोट लिया है। अब मैं इसके अंदर शुगर ऐड कर दूंगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम इसके नीचे मैंने लो रखी हुई है। बीस मिनट के लिए लगातार इसे अच्छे से मैंने घोट लिया है और दस मिनट के लिए इसे मैंने लो फ्लेम पे पकने के लिए रख दिया था। अब ये बन के तैयार है तकरीबन आधे घंटे में। अब मैं इसके नीचे फ्लेम बंद कर दूंगी। गजरेले को मैंने बाउल में निकाल लिया है। अब इसे गार्निश करने के लिए इसमें मैं पिस्ता ऐड करूँगी और इर्द गिर्द हम इसके बादाम ऐड कर देंगे बारीक कट किए हुए। पिस्ते और बादाम से इसे अच्छे से मैंने गार्निश कर लिया है। मज़ेदार गजरेले की रेसिपी बनके तैयार है। ये बहुत मज़े की रेसिपी है, आप इसे ट्राई करें और अगर आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अल्लाह हाफिज़।